इसका स्टेटमेंट हुआ तो मंत्री के सामने उसको फाड़ के फेंक दिया गया उनके स्टेटमेंट को। आपने देखा होगा, कोई गंभीरता नहीं है। लेकिन आज मैं एक बात देश के सामने दोबारा रखना चाहूंगा। मैंने इसको पहले भी कहा था जब मेरी कोई पंद्रह दिन पहले प्रेस हुई थी। आज तक कोई एविडेंस दिया है कि इनका इनका फोन टैप हुआ है? Has any responsible quarter given any prima facie evidence that these phone numbers have been tapped? No. संसद के शुरू होने के पहले कुछ नंबर मार्केट में आ गए और कुछ ऐसे लोगों के द्वारा आए जिनका एंटी मोदी एजेंडा बहुत ऑब्वियस है, एंटी मोदी जी एजेंडा। मैं फिर रिपीट कर रहा हूं, जिस कंपनी ने भी कहा कहा कि ये नंबर हमारे पास आए हैं, लेकिन स्पेसिफिक नंबर का सही में सर्वेलेंस हुआ है, इसका एक प्राइमा फेशी एविडेंस आया है कि आज तक किसी स्रोत के द्वारा? आज हमने अखबारों में देखा कि सुप्रीम कोर्ट के एक पूर्व जज का नंबर दिया गया, जब वो किसी हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस थे, उन्होंने कहा हमने वो फोन 2014 में ही सरेंडर कर दिया। तो इस तरह की बातें की जा रही हैं। No prima facie evidence, I repeat, no prima facie evidence, and just before the onset of the parliamentary session, a campaign orchestrated by many of the elements hostile to the present government comes out. सिर्फ संसद के कुछ दिन पहले ये पूरी कहानी शुरू की जाती है। तो ये हम आपसे बार-बार कहना चाहेंगे कि ये जानना बहुत जरूरी है। चर्चा होगी, हम चर्चा करने को तैयार हैं, कहने के लिए बहुत कुछ हमको है। काफी तीखे सवाल हमें कांग्रेस पार्टी से पूछ रहे हैं, पूछेंगे हम लोग। लेकिन एक सवाल बहुत गंभीर है, क्या कांग्रेस पार्टी ईमानदारी से चर्चा चाहती है या विपक्ष लोग चर्चा चाहते हैं क्या? बस कीचड़ उछालना और वॉकआउट करना, यही तो इनका अतीत का तरीका रहा है। अभी संसद में क्या हो रहा है, कितना अधिक पीड़ा दोनों प्रिजाइडिंग ऑफिसर्स ने प्रकट की है, ये मुझे आपको बताने की जरूरत नहीं है। ये जरा मुझे बताइए कि यूपीए सरकार में कैसे बिल पास हुआ था?